Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में देखें ये हम हार्ट शेप की ड्रेस बनाने वाले हैं कान्हा जी के लिए, वेलेंटाइंस डे के लिए बनाए बनाएँगे कान्हा जी के लिए। तो देखें इस तरह से पहनानी है। ये पहले हम यहाँ पे चोली पहना देते हैं। ये ज़ीरो साइज़ की कान्हा है, मैंने छोटे साइज़ के लिए बनाई है। ये इस तरह से करके चोली आएगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और उसके बाद हम अपनी ये जो ड्रेस है वो पहनाएँगे। किसी भी साइज़ में बनाइए, आप इजीली बना सकते हैं। मैंने सभी साइज़ में देखें मेज़रमेंट बताई हुई है, ये रहा मेज़रमेंट चार्ट। चलिए मैं गोद में लेके पहना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि प्लीज़ दीदी बताइए वेलेंटाइन डे के लिए, तो मैंने बना दिया है। अभी मैं सिलाई से भी आपको बनाना बताऊंगी, तो आप में से जिनको भी सिलाई से बनाना देखना हो वो भी देख सकते हैं। बहुत इजी है गाइस, बहुत इजी, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बना के पहना सकते हैं अपने कान्हा जी को। और ये देखिए मैंने यहाँ पे पहना दिया है, कुछ इस तरह का इसका लुक आएगा। ये देखिए, ये ऐसे करके आपको देखिए पूरी एकदम हार्ट शेप की हमारी ये ड्रेस बन गई है और ज़ीरो साइज़ के कान्हा को मैंने पहनाया हुआ है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया कान्हा जी के लिए। ये देखिए हमने यहाँ पे रेड कलर का ऊन और टू एम एम में क्रोशिया हुक लिया हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं, एकदम सिंपल और आसान तरीके से हम बनाना देखेंगे। ये मैं डबल ऊन इसलिए लेती हूँ, सबसे पहले तो देख लीजिए इस तरह से एक करके लूप, हमें समझ लीजिए नॉट बनानी है इस तरह से एक, और डबल ऊन इसलिए लेती हूँ क्योंकि ऊन बहुत पतला आता है और उसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं निकलते हैं, कढ़ाई करने के लिए आता है, इसलिए मैं इसे डबल करके यूज़ कर लेती हूँ। ये देखें इस तरह से हमने किया। अब यहाँ पे हम चेन बनाएंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, हमने यहाँ पे तीन चेन बनाई। अब देखिए यहाँ पहली चेन में डालना है, डालने के बाद पीछे से फंदे को निकाल लेना है इस तरह से। ये देखिए छोटा सा यहाँ पे सर्कल बन गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और दो, दो हमने चेन बनाई, इस तरह से करना है और ये छोटे से सर्कल में हमें डालना है इस तरह से, पीछे से फंदे को निकालना है। ये देखिए तीन फंदे हैं, तीनों फंदे को एक साथ उतार देंगे। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों फंदे को हमने एक साथ उतार दिया। ये देखें अब हमें क्या करना है, फिर इस तरह से करेंगे और फिर यहीं डालेंगे। हमने तीन बार यहाँ पे, इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं, जब तीनों फंदों को एक साथ उतार देते हैं तो। ये देखिए यहाँ पे हमने तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई और स्टार्टिंग में हमने दो चेन बनाई थी। अब देखिए फिर इसे टर्न करेंगे, टर्न करने के बाद हमने एक, दो, दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। यहाँ पे जो आपको पहली चेन दिख रही है, इसमें डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यही सेम जगह डाला, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। अब देखिए ये हमारी लास्ट चेन है, जिसमें हम बनाने जा रहे हैं। तो लास्ट वाले में भी हमें दो बार बनाना है, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। ये देखें इस तरह से। फिर हम इसे टर्न करेंगे। थोड़ा सा मैं लाइट सही करूँ। ये देखें, फिर से हमने टर्न कर लिया। टर्न करने के बाद हमने एक और दो दो चेन बनाई। अब इसके बाद जो हमारी पहली चेन है, इसी में हम दो बार बुनेंगे। इस तरह से करना है। पहली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। एक बार हमने हाफ़ डबल क्रोशिया बनाई। फिर इस तरह से करेंगे, सेम जगह डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार देना है। और इसके बाद बीच में जो भी चेन आएगी, सभी चेन में सिर्फ़ एक एक बार हमें हाफ़ डबल क्रोशिया बनानी है। बस लास्ट वाली में हम फिर दो बार बनाएँगे। ये देखें, सभी में एक एक बार बना लिया। अब ये लास्ट वाली आ गई है, तो लास्ट वाली में हमने ये एक और यही सेम चेन में एक और बार बना लिया। बस इसी तरह से हम इसे बड़ा करते जाएँगे। स्टार्टिंग और एंड, जो हमारी स्टार्टिंग और एंड की रहेगी, सिर्फ़ उसी में हमें दो बार बनाना है। एक बार और दिखा देती हूँ। हमने दो चेन बुना, इस तरह से किया, पहली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। हमने पहली चेन में दो बार हाफ़ डबल क्रोशिया बना ली। अब बीच की जितनी भी चेन है, सभी में हम एक एक बार हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये देखें, बहुत इजी है गाइस, बहुत ही ज़्यादा। ये इस तरह से ये हमने कर दिया। और फिर लास्ट की जो चेन है, इसमें भी हमने डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, फंदे को उतार दिया। तो चलिए अब मैं इसी तरह से इसे बड़ा करती हूँ। अभी तक मैंने, अगर आप देखेंगे तो देखिए ये एक, दो, तीन, चार, चार रो बुनी है। तो चलिए अब मैं इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना बुन दिया है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से इसे लंबा करेंगे, चाहे आप किसी भी साइज़ के लिए बताएँ, बनाइए। मैं यहाँ पे जितनी भी रो बना बताऊँगी आपको, उसके बाद आपको क्या करना है, इसे इस तरह से ऐसे डबल करना है और डबल करने के बाद यहाँ पे आपको एक मार्क कर लेना है, ये हाफ हाफ पे ऐसे, जिसे आपको आधा आधा एकदम मिल जाए। ये हमने यहाँ पे मार्क लगा दिया है। ये देखें, अब हम यहाँ पे इस साइड बुनेंगे। अब देखिए अभी तक हमने अपने फंदे को किनारे किनारे से बढ़ाया है, ट्रायंगल हमारा बना है। अब हमें अपने फंदे को किनारे से बढ़ाना नहीं है।
जितने हैं उतने हम बुनेंगे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे अपनी ये एक और दो दो चेन बना लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे देखिए जितनी भी चेन है सभी चेन में हम एक एक बार हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे। तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। ये देखिए जितनी भी चेन दिख रही है सभी में सिर्फ़ एक एक बार हाफ़ डबल क्रोशिया बनाऊँगी। ये इस तरह से। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ईजिली आप इसे बना लेंगे और बहुत ही खूबसूरत सा आपका ये बन के रेडी हो जाएगा। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे बुनेंगे, ये ऐसे करके। अब देखिए ये हमारा मार्क है, तो यहाँ पे हमने यहाँ तक बुन दिया इस तरह से। ये हमारा मार्क है। मार्क के बाद अगर हम बुनेंगे तो हम इस वाले पार्ट में आ जाएँगे, तो हमें यहीं तक सिर्फ बुनना है। इसे हम टर्न कर लेंगे। हमने यहाँ अभी एक रो बुनी है, फिर हमने दो चेन बनाई और यहीं पे डाल के हम अपनी देखिए दूसरी रो भी बुनेंगे, ये इस तरह से। यहाँ पे अभी हम किसी भी फंदे को अपने बढ़ा घटा नहीं रहे हैं। ये वाली जो दो रो है वो हम एकदम नॉर्मल बुन रहे हैं। ये देखें, ये इस तरह से सभी साइज़ में आपको इजीली हर चीज़ एकदम डिटेल में समझाऊँगी, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए, ये हमने अपनी दूसरी रो बुन दी इस तरह से। अब हम इसे फिर टर्न करेंगे और सेम तरीके से हम अपनी तीसरी रो भी बुनेंगे। ये देखें, तो चलिए मैं तीसरी रो भी बुन लेती हूँ, इसी तरह फिर आगे दिखाऊँगी आपको। ये देखिए, हमने यहाँ पे अपनी तीन रो बुन लिया। अब हम अपने फंदे को घटाएँगे दोनों साइड से। तो किस तरह से घटाना है आप देखिए, यहाँ पे हमने एक और दो, दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो पहली चेन है वो हम स्किप कर देंगे और अगली चेन में डाल के हाफ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। ये हमने बुन दिया। फिर सभी चेन में हम एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएँगे, बट जब हम लास्ट में आएँगे तो लास्ट में भी हमें एक चेन स्किप करनी होगी। जैसे हमने नीचे अपना एक एक चेन बढ़ाया हुआ है, वैसे ही यहाँ पे अब हमारा एक एक घटेगा। तीन रो बुनने के बाद हमने ये घटाना शुरू किया है। ये देखें, अभी हमारी यहाँ पे अब दो ही बची हुई है चेन, तो ये वाले स्किप करके और इस वाले में बनाएँगे। तो देखें, इसे हमने स्किप कर देना है और अगले वाले में डाल के हम यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया बुन देंगे, जिससे हमारा ऊपर वाला शेप भी आ जाए। फिर टर्न किया, फिर हमने यहाँ पे दो चेन बनाई, फिर यहाँ पे हमें एक चेन का गैप देना है और अगली चेन में बुनना है। अब ये हमारा इसी तरह से बुनेगा। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे अपनी दूसरी रो बुनी है अभी।
अभी देखिए यहाँ पे हमारी दो चेन है तो ये वाली छोड़ देंगे और ये लास्ट वाले में बुन देंगे। ये हमारी दूसरी रो हो गई और ये है हमारी तीसरी रो। आप देखिए कितना अच्छा सा हमारा शेप आ रहा है। ये इस तरह से हमने दो चेन बनाई, यहाँ एक चेन का गैप देंगे और अगली चेन में हाफ़ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। फिर यहाँ पे देखें, सभी चेन में बुनते हुए आएँगे और लास्ट की हम यहाँ पे भी एक चेन ये स्किप करेंगे और ये एकदम एंड वाले में डाल के बुन देंगे। ये हमने बुन दिया। बस यहाँ से एक चेन बना के और लंबा करके इसे कट कर लेना है। ये देखिए, एक साइड का ये हमारा हार्ट जो है वो आ गया पूरा का पूरा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से आ गया है, कोई दिक्कत नहीं हुई। तो इसे मैं कट कर लेती हूँ अब और हम इसकी दूसरी साइड भी अब बुनाई स्टार्ट करेंगे। ये हमने कट कर दिया। जब भी आपको दूसरी साइड बुनाई स्टार्ट करनी होगी तो आपको यहाँ बीच से ही बुनना स्टार्ट करना होगा। तो चलें हम यहाँ सेंटर से इसे बुनते हैं। तीन रो हम नॉर्मल बुनेंगे, जैसे हमने उधर बुनी है। तीन रो में हमें कोई भी फंदे बढ़ाने घटाने नहीं है। तो देखिए इस तरह से एक चेन में हमने दो अपनी चेन बना ली और अगले वाले से अब हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो चलिए मैं यहाँ पे तीन रो अपनी प्लेन बुन लेती हूँ। मैंने ऊन लगाना आपको बता ही दिया और तीन रो हम इसी तरह से घटा के बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देख ले एकदम हमारा कितना अच्छा सा हाफ़ हार्ट से बन गया है। एकदम बहुत ही खूबसूरत सा देखिए बना हुआ है ये। ये इतना दूर से हमारी ये कमर बनेगी तो देखिए ये एकदम अच्छे से आ जाएगा। देखिए एकदम देख के लग रहा है आपको कि नहीं। तो बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। इसकी मेज़रमेंट भी बहुत ही ईजी है। चलिए समझाती हूँ आपको सभी साइज़ के लिए। सबसे पहले तो आपको दो फंदे से स्टार्ट करना है। आप किसी भी साइज़ में करें। सॉरी दो फंदा नहीं मतलब स्टार्टिंग आपकी ऐसे ही होगी जैसे हमने स्टार्ट किया है। तो देखें, यहाँ पे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस रो हमने बुनना है, उसके बाद हमने डिवाइड किया। तो ये मैंने बनाया है ज़ीरो साइज़ के लिए। ज़ीरो साइज़ के लिए मैंने यहाँ पे दस रो बुना है। तो आपको देखिए, एक नंबर में ग्यारह रो बुन लेना है। किसी भी साइज़ में आपको हाफ़ डबल क्रोशिया ही बनाना है, ये नहीं कि आप डबल क्रोशिया बना दें, हमारी रहेगी हाफ़ डबल क्रोशिया ही। तो ज़ीरो साइज़ में आपको दस रो बुन लेना है, एक नंबर में ग्यारह, दो नंबर में बारह, तीन नंबर में तेरह, चार नंबर में चौदह, पाँच नंबर में पंद्रह, छः नंबर में सोलह, सात नंबर में सत्रह, आठ नंबर में अट्ठारह, नौ नंबर में उन्नीस और दस नंबर में आपको बीस रो बुन लेनी है। अब देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, हम इसे हाफ़ हाफ़ पे डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड करने के बाद मैंने तीन रो प्लेन बुनी है, तीन रो में फंदे को घटाया है। तो यही चीज़ आपको भी करनी है। यहाँ पे आपको देखें, ज़ीरो साइज़ में मैंने तीन तीन का ले लिया है। एक नंबर में आपको चार चार रो बुन लेनी है। चार आप अपनी प्लेन बुन लीजिए और चार रो में अपने फंदे को घटा दीजिए। दो नंबर में हमारी पाँच पाँच रो रहेगी, तीन नंबर में छः छः, चार नंबर में सात सात, पाँच नंबर में आठ आठ, छः नंबर में नौ नौ सात नंबर में दस दस, आठ नंबर में ग्यारह ग्यारह, नौ नंबर में बारह बारह, तीन और दस नंबर में हमारी तेरह तेरह रहेगी। इस तरह से आप इसे बना लीजिए। अब हम यहाँ पे सिंपल सी चेन बनाएँगे डोरी के लिए। अब देखिए हम डोरी कैसे डालेंगे। जितना दूर हमने ये प्लेन सीधा सीधा बुना है, उतने ही दूर हम डोरी डाल देंगे। यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। तो डाल के दिखा देती हूँ आपको। बहुत बहुत इजी है गाइस। हाँ इस तरह से। और ये सिलाई से भी मैं आपको बताना बताऊँगी जल्दी ही। ये इस तरह से हमने डाल दिया। यहाँ पे रेड कलर से ही ये अच्छी लगेगी, आप रेड कलर से ही बनाइएगा ये ड्रेस। ये देखें, ये आगे से थोड़ी सी मोटी नॉट है इसमें, इसी वजह से ये जा नहीं रहा है थोड़ा जल्दी से। ये हमने डाल दिया एक साइड से, इसकी दूसरी साइड भी डाल देते हैं। यही पकड़ के हम इसे बांधेंगे कमर पे। इसके बाद हम चोली बनाना देखेंगे कि चोली हमें कैसे बनानी है। ये इस तरह से हमने इसकी दूसरी साइड भी डाल दिया। तो हमारा घेर जो है कंप्लीट हो गया। इसे डेकोरेट आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ से आप चाहें किनारे किनारे से तो लेस लगा सकते हैं और भी अच्छी लगेगी। देखिए मैंने एकदम प्लेन और सिंपल सा इसे रखा हुआ है। अब देखिए चोली के लिए मैंने यहाँ पे बीस चेन बनाई है, जिसमें से एक चेन हमारे हुक में है और इसके बाद एक और दो जो दूसरी चेन है इसके बाद हमारी हम इस तरह से करेंगे और ये दूसरी चेन में डालेंगे। पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे हम अगली चेन में डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। फिर वही चीज़ करनी है, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। इसी तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक रो जो है वो बुन दिया है और हम इसे टर्न करेंगे और इसकी दूसरी रो भी हम हाफ डबल क्रोशिया की ही बना लेंगे। देखिए इस तरह से हमने दो चेन बनाई, फ़र्स्ट चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, एक साथ उतार दिया। बस इसी तरह से हम अपनी ये रो भी बना लेंगे, हमारी ये चोली जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए हमने यहाँ पे दो रो बना लिया। अब इसी में हम लंबी सी चेन बना लेंगे, जो लास्ट में हमारा एक फंदा बच जाता है उसी से हम थोड़ी सी लंबी सी यहाँ पे चेन बना लेंगे बांधने के लिए। ये देखें एकदम सिंपल है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। इसे बनाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हमने यहाँ पे देखें सिंपल ऐसे लंबी सी चेन बना ली, थोड़ा सा लंबा करके और कट कर लेंगे और इसके दूसरी साइड भी हम अपनी चेन बना लेंगे। तो इधर भी चेन बना लेती हूँ, फिर आपको मेजरमेंट बता देती हूँ सभी साइज के लिए। देखें इधर कैसे आपको चेन बनानी है। जिस साइड हमने इधर चेन बनाई है वही साइड हम इधर भी चेन बनाएँगे। ये नहीं कि आप एक साइड उधर एक साइड उधर ऊपर नीचे बना दें। तो छोटे साइज में तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी उतनी, आप पहना लेंगे, बट बड़े साइज में आपको प्रॉब्लम होने लगेगी। तो हमें प्रॉपर देखते हुए चलना है, छोटा बड़ा दोनों। ये देखें इस तरह से हम यहाँ पे ऐसे चेन बनाएँगे। तो चलिए बना लेती हूँ, इधर भी नॉट लगा के कट करती हूँ, फिर बताऊँगी मेज़रमेंट। ये देखिए एकदम सिंपल सीधी सी पट्टी हमारी बन गई। इसी से हमें अपनी जो चोली है वो पहना लेंगे कान्हा जी को। अब मैं आपको सभी साइज़ की मेज़रमेंट बता देती हूँ चोली की। तो मैंने यहाँ पे ज़ीरो साइज़ के लिए बीस चेन बनाई है। सबसे पहले आप चेन देख लें। ज़ीरो साइज़ के लिए हमने बीस चेन बनाई है। एक नंबर में आप चौबीस बनाएँ, दो नंबर में अट्ठाईस, तीन नंबर में बत्तीस, चार नंबर में छत्तीस, पाँच नंबर में चालीस, छः नंबर में अड़तालीस, सॉरी छः नंबर में पैंतालीस, सात नंबर में पचास, आठ नंबर में पचपन, नौ नंबर में साठ और दस नंबर में पैंसठ। उसके बाद आपको कितनी कितनी रो बुननी है वो भी देख लीजिए। तो सभी साइज़ में आपको हाफ़ डबल क्रोशिया ही बनानी है। ज़ीरो साइज़ में आप दो रो बनाएँ, जैसे हमने यहाँ पे बना ली है। एक नंबर में तीन, दो नंबर में चार, तीन नंबर में पाँच, चार नंबर में छः, पाँच नंबर में सात, छः नंबर में आठ, सात नंबर में नौ, आठ नंबर में दस, नौ नंबर में ग्यारह और दस नंबर में बारह। बस इतनी सी हमारी मेज़रमेंट थी। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए अब पहना के भी दिखा देती हूँ कान्हा जी को। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे मेरी ड्रेस बन के रेडी है और ये मैंने कान्हा जी को पहना भी दी है। एकदम इजीली आप इसे बनाइए और पहनाइए। ये ड्रेस आप डबल ज़ीरो साइज़ को भी पहना सकते हैं। ये देखें, ये रहे डबल ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी, बहुत छोटे आते हैं। कुछ लोग लोगों के पास डबल ज़ीरो ही होते हैं, बट उनको लगता है कि ज़ीरो साइज़ है। ये देखें इनसे कितने छोटे हैं, बहुत छोटे होते हैं डबल ज़ीरो साइज़। तो ये डबल ज़ीरो हैं, ये ज़ीरो साइज़ है और इनसे बड़े जो आते हैं वो एक नंबर होते हैं। तो इसे पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।